हे फ्रेंड्स, पटना में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है और ये जो गर्मी है उमस वाली गर्मी है। कैसे? तो सन का तो डायरेक्ट हीट पड़ ही रहा है, साथ ही साथ बरसात वाला महीना भी है। तो इन दोनों के मिक्सचर से क्या होता है, ह्यूमिडिटी क्रिएट होती है। तो ऐसे में हम अपनी स्किन का ख्याल कैसे रखें, कैसे रखें, इसी चीज़ का आज मैं एक ब्लॉग बनाने जा रही हूँ। तो बेसिक तीन इंग्रेडिएंट मैं लेकर आई हूँ आपके लिए और ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ये तीनों इंग्रेडिएंट लेना आसानी से आपको अवेलेबल मिल जा, हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ओके। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने बालों को टक कर लिया है और एक हेयर बैंड भी लगा लिया है। अब ये बेसिक तीन इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या हैं ये मैं आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है वो मिक्सचर जो मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर कर लिया है। इसमें क्या-क्या है ये सारी चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ। इसमें है खीरा, कुछ खीरा यहाँ पर मैंने काट के रखा हुआ है और इतना खीरा काफ़ी है ये फेस पैक बनाने के लिए। और यहाँ पर मैंने कुछ लिया है नीम की पत्तियाँ, ये नीम की पत्तियाँ हैं और काफ़ी आसानी से मिल जाता है। और ये हो गया दो इंग्रेडिएंट, ठीक है। और ये इसलिए मैंने लिया है नीम क्योंकि ये जो अभी मौसम है ह्यूमिडिटी वाला मौसम है और ऐसे में ना पिंपल्स आ जाते हैं, दाने आ जाते हैं कई तरह के, स्किन रैशेज हो जाते हैं ऐसे मौसम में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को ये नीम की पत्तियों की वजह से ठीक होगा, ठीक। अब ये जो तीसरा मेन इंग्रेडिएंट है वो ये है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर बहुत ही ज़रूरी है, एंटीसेप्टिक भी होता है और ग्लोइंग स्किन अगर आप चाहते हैं तो इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है, ठीक। यही तीनों है जो कि मेन इंग्रेडिएंट है, खीरा, नीम की पत्तियाँ और हल्दी पाउडर, इस सीज़न के लिए, गर्मी वाले सीज़न के लिए, ह्यूमिडिटी के लिए, ओके, ठीक है। अब ये जो एक्स्ट्रा मैंने क्या लिया है, ये लिया है मैंने चावल का आटा। ये ऑप्शनल है, ये ऑप्शनल है। ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि जब आप इन दोनों को पीसेंगे, ब्लेंड करेंगे तो ये थोड़ा सा पानी जैसा हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा गाढ़ा करने के लिए यहाँ पर ये चावल का आटा मैंने लिया है। आप चाहे तो नहीं भी ले सकते हैं ये, ओके। चूँकि मेरी स्किन थोड़ी ड्राई रहती है तो मैंने यहाँ पर ये कोकोनट ऑयल भी लिया हुआ है और कोकोनट ऑयल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ले सकते हैं या फिर नहीं भी ले सकते हैं। तो बस इन तीनों को मिक्स मैंने किया है और अच्छे से मिक्सर में, और ये पेस्ट बन गया है। इसमें लगभग एक चम्मच मैंने चावल का आटा भी ऑलरेडी मैंने मिला लिया है और दो बूंदे ऑयल की भी मैंने ली हुई हैं। बस अब मैं इसको अपने फेस पे लगाऊंगी। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर हाथों पे ही लगा के मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से ये जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप, मेरा फेस काफ़ी क्लीन हो चुका है और हल्दी की वजह से थोड़ा येलोइश टोन भी आ चुका है, थोड़ा ग्लोइंग टोन आ चुका है। ओके, तो अभी जस्ट मैंने फेस को वॉश किया है और ज़्यादा देर मैंने रेस्टिंग टाइम नहीं दिया था, केवल 10 मिनट। 10 मिनट से भी अगर आप कम चाहें तो दे सकते हैं, इससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अगर आप चाह रहे हैं कि फेस पैक ये जो है ड्राई हो जाए तब मैं वॉश करूँ, तो ऐसा नहीं है, इसको ड्राई होने में बहुत समय लगेगा, इसलिए आप 5 से 10 मिनट तक का ही आप रेस्टिंग टाइम लें, उससे ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद अच्छे से आप अपने फेस को वॉश कर लीजिए। मैंने यहाँ पर अपने फेस को वॉश कर लिया है। और उसके बाद कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगा के, या अगर आपकी स्किन ड्राई है तो हल्का सा ऑयल भी आप चाहें तो लगा सकते हैं। लेकिन चूँकि अभी गर्मी का मौसम है, ह्यूमिडिटी वाला है, तो मैं तो मॉइस्चराइज़र लगाऊँगी और उसके बाद मेरी जो स्किन है वो मेंटेन रहेगी। तो ये एक मेंटेनेंस का तरीका है कि आप घर बैठे-बैठे किस तरीके से अपने फेस को मेंटेन करें, अपने फेस का ख्याल रखें, स्किन का ख्याल रखें। ये जो फेस पैक मैंने बनाया है, ये आप अपने सिर्फ फेस पर ही नहीं बल्कि होल बॉडी में भी आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप चावल का आटा ऐड करते हैं इसमें, तो आप ये ना नेचुरल आपका स्क्रब के तौर पे हो गया, तो अच्छे से आप स्क्रबिंग भी इसके थ्रू आप कर सकते हैं। बहुत ही काम का ये प्रोडक्ट मैंने आपको बनाया है। इंग्रेडिएंट मात्र 3 इंग्रेडिएंट के साथ मैंने बनाया है। एडिशनल चावल का आटा है, और अगर ड्राई स्किन है आपकी तो आप ऑयल ले सकते हैं, अदरवाइज आप उसको भी स्किप कर सकते हैं। तो कैसा लगा आज का वीडियो आपको, तो ज़रूर बताइएगा। हाँ, कुछ डाउट हो, कुछ क्वेरी हो इस वीडियो के साथ या कुछ और दूसरे वीडियो के साथ भी, तो आप ज़रूर मुझसे पूछिए। और हाँ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं फिर मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.